न्यूबॉर्न बेबी के नहलाने का बेसिक प्रिंसिपल है कि हम सीधा उसके चेहरे पे या सर पे पानी नहीं डालेंगे, पहले मदर अपने हाथ में लेगी और फिर वहां से वो ट्रांसफर करेंगे बच्चे के शरीर के ऊपर। कोई भी खाने की चीज जिसमें प्रोटीन है और कॉमनेस्ट है दूध, अगर हमने शरीर पे लगाई, मान के चलिए इस बच्चे को हम उसी चीज that means milk से एलर्जी की तरफ धकेल रहे हैं। फ्यूटिलिटी जो हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं मालिश के जरिए, वो होता नहीं।
नमस्कार, Sehatnama देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत। सबसे पहले गुजारिश, Sehatnama को सब्सक्राइब जरूर करें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आज एक बार फिर senior paediatrician dr Mahesh Hiranandani ji हमारे साथ हैं। Newborn baby care पे हम आज एक बार फिर उनसे बात करने जा रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर sir. So newborn care, already ये वीडियो जिसमें हमने बात की थी कि, uh, घुट्टी देनी चाहिए या नहीं, काजल लगाना चाहिए या नहीं, नाभि में तेल और बहुत कुछ था, वो वीडियो काफ़ी पसंद की जा रही है। जिन्होंने अभी तक नहीं देखी वो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। सो आज पार्ट टू पे बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे सवालात कमेंट सेक्शन में आ रहे हैं उसी वीडियो के, और उसके अलावा कुछ रह भी गए थे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आ, बहुत सारे लोग सवाल पूछ रहे हैं, क्या बच्चे को एक महीने तक नहीं नहलाना चाहिए?
तो सबसे पहले श्रोतागणों को मैं एक चीज़ याद करवाना चाहूँगा कि इस चैनल के माध्यम से जो भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ वो एक साइंस द्वारा दिया गया इंटरवेंशन है। ये मेरे दिमाग की उपज नहीं है और सालों से, सदियों से हम बहुत सारी प्रैक्टिसेस करते आ रहे हैं जिनमें कि कुछ हानिकारक होती हैं, कुछ ठीक होती हैं। जो न्यूबॉर्न केयर प्रैक्टिसेस ठीक हैं, जिनमें कि साइंस का कोई एविडेंस है, उन्हें हम प्रमोट करते हैं। जहां हमें दिखाई देता है कि ये बच्चे के लिए हानिकारक हो सकती है, उसमें मेरा फ़र्ज़ है आपको ये बताना कि ये चीज़ गलत है। तो मिसाल के तौर पर हमने घुट्टी, काजल, नाभि में कुछ लगाना, नाक में तेल डालना, ये सारी चीज़ें जो हानिकारक हैं और इसमें साइंस बड़ी क्लियर है। तो ऐसे में भले सदियों से हम करते आ रहे हैं, पर जो चीज़ गलत है वो गलत है। और आपको हाँ, और आपको इन सब चीज़ों को स्वीकारना पड़ेगा।
शहद भी नहीं देनी उसमें।
आप इसे ब्लाइंडली ना स्वीकारें, आप चाहें तो अपनी रिसर्च कर सकते हैं, डॉक्टर गूगल तो हैं सबके पास, आप कर सकते हैं।
<laughs> जी।
कमिंग टू baby bath, मैं किसी एडल्ट से सवाल पूछना चाहूँगा कि किसी कारणवश अगर आप तीन दिन ना नहाएं तो आपको कैसा महसूस होता है?
तो न्यूबॉर्न बेबी जो सृष्टि का सबसे डेलिकेट क्रिएशन है, वो तो हमारे ऊपर ही डिपेंडेंट है हर केयर के लिए। उसको ना नहलाएं तीस दिन, और जिसने कि दिन में दस बार पॉटी करनी है, दस बार सुसु करना है, ठीक है, तो ऐसे में क्यों ना नहलाया जाए, क्यों ना साफ रखा जाए। और साइंस से ये प्रूव हो चुका है कि नहलाने से बच्चे को कोई नुकसान नहीं हो सकता, ना नहलाने से बहुत कुछ हो सकता है। तो ये बात कि बच्चे को महीना भर नहीं नहलाना बिल्कुल गलत है। हाँ, आ, आज से कुछ साल पहले तक जब बच्चे अस्पतालों में, नर्सिंग होम्स में या किसी भी हेल्थ फैसिलिटी में पैदा होते थे तो उन्हें इमीडिएटली बर्थ पे नहला दिया जाता था, जिसे साइंस हानिकारक मानता है, क्योंकि हम चाहते हैं पहले चौबीस घंटे में बच्चा पैदा हुआ है, इस दुनिया में आया है, अपने आप को स्टेबल कर ले, अपना न्यूट्रिशन माँ के दूध द्वारा स्टैब्लिश कर ले, अपना टेम्परेचर नॉर्मलाइज कर ले, उसके बाद में अगर उसको नहलाया जाए एट 24 आवर्स वो एब्सोल्युटली सेफ है। और 24 घंटे के बाद हर 24 घंटे में उसे नहलाया जाना ज़रूरी है, सर्दी हो या गर्मी हो। अ, अगर आप किसी रशियन से या अमेरिकन से या कैनेडियन से पूछेंगे कि क्या वो अपने बच्चे को रोज़ नहलाते हैं, आपको उत्तर मिलेगा हाँ वो रोज़ नहलाते हैं, जबकि वहाँ हिंदुस्तान से कहीं ज़्यादा ठंड होती है। नहलाना है, हर रोज़ नहलाना।
तो कुछ खास बातों का ख्याल भी रखना चाहिए बच्चे को नहलाते हुए गर्मियों में और सर्दियों में।
या सबसे पहली चीज़ हाइजीन। सो जो भी नहला रहा है, केयर टेकर हो, दादी हो, नानी हो या माँ हो, हैंड वॉशिंग बहुत ज़रूरी है। नंबर टू, टेम्परेचर, किस टेम्परेचर पे नहलाया जाए। तो रफली जब हम पानी को टच करते हैं, हमें अच्छा ल्यूकवार्म पानी महसूस होना चाहिए, ना वो ज़्यादा गर्म हो ना वो ठंडा हो। और अगर साइंटिफिकली जानना चाहें 32 डिग्री सेंटीग्रेड पे आजकल थर्मोमीटर्स मिलते हैं जिनमें कि आप नाप सकते हैं 32 डिग्री सेंटीग्रेड बिल्कुल अप्रोप्रिएट टेम्परेचर है। सो पानी का टेम्परेचर। देन कम्स जगह। मैं चाहूँगा न्यूबॉर्न बेबी को कमरे में नहलाया जाए, वॉशरूम्स बाथरूम्स में नहीं, क्योंकि बाथरूम्स ठंडे ही होते हैं। और हमें लाइट भी चाहिए जहां हमें बच्चा लगातार नज़र आता रहे जब हम उसे नहलाते हैं, उसके ऊपर पानी डालते हैं। तो कमरे में नहलाया जाए, बेड के ऊपर या टेबल के ऊपर। और न्यूबॉर्न बेबी को नहलाने के लिए दो लोगों की ज़रूरत होती है, एक आदमी जो कि बच्चे के शरीर पे साबुन लगाएगा और पानी, और दूसरा आदमी चीज़ें देने के लिए। न्यूबॉर्न बेबी के नहलाने का बेसिक प्रिंसिपल है कि हम सीधा उसके चेहरे पे या सर पे पानी नहीं डालेंगे। जो भी पानी डाला जाएगा पहले मदर अपने हाथ में लेगी और फिर वहां से वो ट्रांसफ़र करेंगे बच्चे के शरीर के ऊपर।
साबुन की टिक्की से बेटर है जो आपके बॉडी वॉशेज आते हैं, बिकॉज साबुन की टिक्की नहलाने के बाद आप कहाँ रखते हैं, उसकी हाइजीन क्या है, दैट इज़ ए प्रॉब्लम. खर्चा उतना ही है, अगर आप बॉडी वॉश यूज़ करेंगे दो ड्रॉप यूज़ होता है सारे शरीर के लिए। कोई भी जेंटल बॉडी वॉश आप बच्चे के पूरे शरीर पे लगा के जो उसको नहला सकते हैं। और सर पे हफ्ते में दो से तीन बार शैम्पू किया जा सकता है। जो भी ऑयलिंग करनी है बच्चे के सर की, बालों की, वो शैम्पू से पहले होनी चाहिए। और शैम्पू के बाद ऑयल लगाना तो डिफीट करता है पर्पस नहलाने का। हम शैम्पू क्यों करते हैं? बालों की चिपचिप और डेड स्किन हटाने के लिए। और शैम्पू के बाद ऑयल लगाने से क्या होता है? और चिपचिप और डेड स्किन वहीं चिपक जाती है। तो ये जो हम बच्चों को तेली बना देते हैं खूब सारा तेल लगा के, इट इज़ नॉट एडवाइजेबल, कोई नहीं करता दुनिया में, तो लेट्स फॉलो दैट.
अच्छा, ज-, अ, कई बार, अ, दही से नहलाते हैं, वो कितना सही है?
तो आ, नहलाने के लिए जो बेस्ट प्रोडक्ट है वो हैंड बॉडी वॉश ही कहा जाता है। किसी भी और चीज़ से अगर हम नहलाएंगे और वो अगर एडिबल चीज़ हो जो कि हम खाते हैं, ये मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि वो दूध से नहलाया जाए या दही से नहलाया जाए, इसी बच्चे को हम दूध और दही से एलर्जिक बना देंगे लेटर लाइफ में।
पर वो स्किन से कैसे एलर्जी हो सकती है, स्किन में लगाने से?
हाँ जी, तो अगर हम कोई भी खाने की चीज़ की एंट्री मुंह और पेट के बजाय चमड़ी के ज़रिए करेंगे तो जो इम्यून सेल्स स्किन में होते हैं, they react to the foreign protein. जिस तरीके से कि अगर आपने टैबलेट लेनी है, क्या हम टैबलेट स्किन पे रख देंगे तो क्या वो चली जाएगी? या टैबलेट को पीस के अगर यहाँ लगा देंगे तो चली जाएगी? या इंजेक्शन मैं पी लूंगा तो उसका असर होगा? नहीं होगा। सो हर चीज़ का अपना अलग रूट है। तो अगर हम कोई भी खाने की चीज़ जिसमें प्रोटीन है और कॉमनेस्ट है दूध, दूध, मलाई, घी और दही अगर हमने शरीर पे लगाई, मान के चलिए इस बच्चे को हम उसी चीज़, दैट मीन्स मिल्क से एलर्जी की तरफ धकेल रहे हैं। भूल जाएं ये सब चीज़ें शरीर पे इस्तेमाल करना, जो चीज़ जिसके लिए बनी है वो इस्तेमाल की जाए, ये साइंस है।
आ, कितनी देर तक बच्चे को नहला लेना चाहिए? पाँच मिनट में, दस मिनट में? क्योंकि कई बार होता था पहले के ज़माने में पैरों पे रख के बच्चे को नहला देते थे दादी या नानी कोई भी।
वो अच्छी, वो बहुत ही अच्छी प्रथा थी। उसमें माँ या दादी या नानी अपने पैरों द्वारा, एक तो वो एक, एक जो है आजकल नए ज़माने में एक बेदिंग सीट सी आती है जिसमें कि बच्चे को रख दिया जाता है, बच्चे की हेड अप पोजीशन मेंटेन होती है। वही चीज़ दादी नानी अपने लेग्स के ज़रिए करते थे जिसमें बच्चा फंस सा जाता था और चाहे जितनी पोजीशन उसको अप रखते थे।
बिल्कुल,
बहुत ही बढ़िया प्रैक्टिस थी, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है उस प्रैक्टिस को, अभी भी कर की जा सकती।
ऑल राइट। या फिर टब में कई बार, लेकिन ध्यान रखना पड़ेगा कि दो लोग हों।
सो टब में, हाँ, टब में अगेन वंस अगेन एक रॉकर टाइप होती है, बेदिंग की नेट होती है, उसमें बच्चे को डाल दिया जाता है सो that बच्चे का हेड अप पोजीशन रहता है। इनफैक्ट आप उसमें बेल्ट बांध के भी बच्चे को सिक्योर कर सकते हैं सो that माँ के दोनों हाथ फ्री हैं, माँ नहला सकती है दोनों हाथ।
क्योंकि मैं इसलिए पूछ रही हूँ, बहुत सारी न्यूक्लियर फैमिलीज़ हैं जहाँ हस्बैंड वाइफ हैं, तो अगर नई माँ को नहलाना पड़े तो वो कैसे मैनेज करे और कितने मिनट तक बच्चे को नहलाना चाहिए?
बिल्कुल। साइंस ने बहुत सारी चीज़ें ईजाद कर दी हैं जो कि इन चीज़ों को बड़ी आसान कर देती हैं।
जी।
आप, आप गूगल पे क्या फेसबुक पे चले जाएं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी नज़र आ जाएंगी आपको। सेफ प्रोडक्ट्स हैं, अच्छे प्रोडक्ट्स हैं। कितनी देर तक हम चाहेंगे जितना जल्दी, क्योंकि आफ्टर ऑल newborn बेबी गर्मी में भी अगर हम उसके कपड़े उतारते हैं तो हम उसको टेम्परेचर वेरिएशन को एक्सपोज कर रहे हैं। सर्दियों में तो मैं ये कहता हूँ कि कमरे में एक या दो हीटर चला दें, इतना गर्म कर दें जिसमें कि एडल्ट को सांस ना आए, उस टेम्परेचर पे आप बच्चे के कपड़े उतार के उसको नहला पाएंगे। सर्दियों में इतना कमरा आपको गर्म करना पड़ेगा। गर्मियों में भी जब न्यूबॉर्न बेबी को हम कपड़े हटाते हैं, भले पंखा चल रहा हो या ना, बच्चा थोड़ा कांपने सा लगता है। तो इसीलिए हम चाहेंगे कि ल्यूकवार्म वाटर से नहलाना है और जल्दी से जल्दी बेदिंग प्रोसेस को ख़त्म करना है, क्योंकि न्यूबॉर्न बेबी के शरीर में इतनी ज़्यादा पसीना और इतनी ज़्यादा गंदगी नहीं होती, वही ऊपर ऊपर से हमने जो पिछले 24 घंटे का पसीना है उसे निकाल देना है। तो एज क्विकली एज पॉसिबल, मतलब इस प्रोसेस को जल्दी करना है।
और उसके बाद उसको आ,
उसके बाद में उसको आप डैब ड्राई करें, कोशिश करें कि ना पूरी तरह रगड़ें। अब आ गया, कई लोग कहते हैं कि नहलाने के बाद हम कोई क्रीम या लोशन लगाएं, तो साइंस ये कहती है शरीर को जिस चीज़ की ज़रूरत है तभी आप उसको प्रोवाइड करिए। तो अगर आपको लग रहा है कि मौसम सूख रहा है, बच्चे के शरीर पे कहीं खुश्की है, तो गीली चमड़ी पे आपने एक पतला सा लेयर कोई भी जेंटल बेबी लोशन का या क्रीम का लगा देना है जो कि मॉइस्चर को ट्रैप कर देगा। पर अगर गर्मी के मौसम में जहां कहीं भी सूखापन नहीं है बच्चे के शरीर पे आप ये लगाएंगे तो डेफिनेटली चिपचिप होगी, इन्फेक्शंस होंगे, दाने बनेंगे, रैशेज होंगे।
कोई पाउडर की लगाने की ज़रूरत नहीं और कोई मॉइस्चराइज़र गर्मियों में नहीं, सिर्फ सर्दियों में अगर लगे तो लगाया जा सकता है।
गर्मियों में नीड बेस्ड है। कई बच्चे होते हैं उनकी चमड़ी गर्मी में भी काफी सूखी होती है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बेबी को चेक करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
अब मालिश, क्योंकि वो नहाने से पहले होती है, मालिश को लेकर बहुत सारे कमेंट्स आपने, हमने पहले थोड़ी सी बात की, ज़्यादा नहीं, तो आज ज़्यादा बात कर लेंगे कि डिटेल में। बहुत सारे लोग कह रहे हैं सदियों से मालिश होती आ रही है, इसमें क्या प्रॉब्लम है?
सो, मालिश के मिक्स सेंटिमेंट्स हैं और हमारी सोसाइटी वैसे भी काफ़ी सेंटिमेंटल और इमोशनल है इस बारे में।
मालिश आपने मना की भी नहीं थी।
मना नहीं, मैं, मैं ये कहता हूँ मालिश एक वक्त है जिसमें बच्चे और माँ की बॉन्डिंग होती है, पर जो लोग मालिश किसी थर्ड पार्टी से करवाना चाहते हैं तो किसके बीच में बॉन्डिंग बनाना चाहते हैं? मालिश वाली और बच्चे के बीच में?
या बच्चे और माँ के बीच में। अगर ऐसा है तो माँ करे मालिश। दूसरी चीज़, मालिश में ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि बच्चे के शरीर पे क्या लगाया जा रहा है, मालिश को हम किस जेंटल तरीके से कर रहे हैं और मालिश के दौरान माँ और बच्चे के बीच में क्या डायलॉग हो रहा है। क्या माँ बच्चे की आंखों में देखकर उससे बात करने की कोशिश कर रही है, उसे पुचकार रही है, उसके साथ गा रही है, उससे कुछ पूछ रही है, तो ये तो मेंटल डेवलपमेंट हुआ, ये तो बॉन्डिंग हुई। पर अगर हमने बस उसको रगड़ देना है और उसको रुला देना है तो वो तो हमें कोसेगा, चाहे बोल ना पाए। सो, मेरे कहने का मतलब है मालिश करिए, be gentle in your act, be gentle about the product जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। ऑयल्स कुछ भी कह लें आप, ऑयल को मैं जेंटल नहीं मानता। अगर ऑयल इतना बढ़िया होता तो एडल्ट्स भी ऑयल चेहरे पे लगा के घूमते। जब इतने बढ़िया lotion, gentle lotions, gentle creams बनी हैं, वो बच्चों के लिए ही बनी है। आप इस्तेमाल करिए, थोड़ी सी मात्रा ही इस्तेमाल करनी है, वो भी तब अगर बच्चे के शरीर में खुश्की है। अगर गर्मियां हैं, बच्चे का शरीर ऑलरेडी चिपचिप है, नहलाने से दो मिनट पहले जब माँ ने बच्चे के कपड़े उतारे, अगर माँ ने बच्चे को जेंटल हैंड से जस्ट इस तरीके से भी कर लिया और बच्चे से बातें कर ली, बच्चे की थोड़ी एक्सरसाइज करवा ली, सब कुछ अचीव कर लिया आपने जो आप मसाज के थ्रू करना चाहते हैं। हमें वो सब जो हम सदियों से करते आ रहे हैं करने की ज़रूरत नहीं है, और कभी तो हमें बदलना होगा। जो हानिकारक चीज़ें हैं उसको मैं सपोर्ट नहीं कर सकता। तो मैंने यस,
जेंटल मसाज की जा सकती है, नारियल का तेल इस्तेमाल किया जा सकता है,
मैंने आपको यही बताया कि नारियल का तेल भी जब आप गर्मियों के मौसम में लगाते हैं, there are problems on the baby skin. ठीक है, हाँ, सर्दियों में अगर आप नारियल का तेल लगाना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, पर एक बात मैं बताऊं, हम जो ऑयल लगाते हैं उसका पर्पस क्या है?
आ सकती है।
हड्डियों को स्ट्रांग करना, सर्कुलेशन इंप्रूव करना या मॉइस्चराइजेशन करना। हड्डियों को स्ट्रांग करना नहीं होता, कोई भी चमड़ी पे लगाया हुआ तेल अंदर नहीं जाएगा। मॉइस्चराइजेशन कैसे होगा? आप नहलाने से पहले मॉइस्चराइज कर रहे हैं, उसके बाद में साबुन लगाएंगे तो तेल कहाँ गया? वो तो नाली में चला गया। अब रह गई बॉन्डिंग की बात। बॉन्डिंग डजेंट डिपेंड अपॉन कि आपने क्या लगाया है, महंगी क्रीम लगाई है या सस्ता तेल लगाया है। बॉन्डिंग डिपेंड करती है माँ किस तरीके से बच्चे के साथ में इंटरैक्ट करती है। तो ये तीन पर्पस हैं, ये तीनों पर्पस सॉल्व नहीं हो रहे by what product you are using. It is actually आप बच्चे से किस तरह पेश आ रहे हैं वो है, that is the idea. But yes, कई कम्युनिटीज में बड़ा स्ट्रांग वो है, आप इस्तेमाल करिए, जब तक रैशेज नहीं होते हैं करिए। बट मैंने आपको बता दी है, फ्यूटिलिटी जो हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं मालिश के जरिए वो होता नहीं है।
हाँ, कहते हैं हड्डियां मजबूत होती है।
मालिश का पर्पस अलग, वो, वो साइंस नहीं मानता वो सब।